नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। हम सभी लेडीज़ को एक हफ्ते में एक बार तो ऐसा होता ही है कि आज कौन सी सब्ज़ी बनाएं और ऐसी सब्ज़ी बनाएं जो अच्छी भी लगे। पर अभी कई बार क्या होता है ना कि सब्जियां भी घर पर नहीं होती हैं, तो अब क्या करें, सब्ज़ी के बिना सब्ज़ी कैसे बनाएं। तो आज मैंने सोचा कि कोई भी नई सब्ज़ी डालकर ये बढ़िया सी राजस्थान की पितौड़ की सब्ज़ी बनाएंगे। और ये पितौड़ की सब्ज़ी में कोई भी सब्ज़ी नहीं डलती है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो पितौड़ की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे पितौड़। उसके लिए एक बाउल में आपको डाल देना है एक कप बेसन, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और इसी के साथ ना थोड़ा सा हींग डाल दीजिए, चुटकी भर जितना, डाइजेशन के लिए काफ़ी बढ़िया होता है। एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाल दीजिए, थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालना और अच्छे से मिला लेना है। बेसन की कोई गुठली नहीं होनी चाहिए, एकदम लम्स फ्री आपको बैटर बनाना है, इसलिए थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालें। और इस तरह से ना इसका गाढ़ा गोल आपको नहीं तैयार करना है, लिक्विड जैसा करना है। तो इसलिए मैंने देखिए एक कप और पानी डाल दिया, अच्छे से इसे मिलाती जा रही हूँ। देखिए इस तरह से इसका होना चाहिए गोल, एकदम पतला सा। अब यहाँ पर मैंने गैस को ऑन कर लिया और एक पैन रख दिया। इसके अंदर हमें कुछ भी नहीं डालना है, बस ये जो गोल हमने तैयार किया था ये डाल देना है। इसी के साथ ना देखिए थोड़ा सा मैंने पानी, समझ लीजिए आधा कप जितना पानी मैंने और डाल दिया है। और इसे लगातार चलाते हुए हमें पकाना है मध्यम आंच पर, यानी कि मीडियम फ्लेम पर आपको इसे पकाना है। देखिए जैसे जैसे आप इसे पकाते जाएंगे ना ये गाढ़ा होता जाएगा। देख सकते हैं क्योंकि इसके अंदर हमने बेसन डाला है, देख सकते हैं जैसे जैसे इसे मिक्स करते जाएंगे, पकाते जाएंगे ना ये गाढ़ा होता जाएगा। तो बस तकरीबन इसे दो से तीन मिनट ही लगेंगे, ज़्यादा नहीं लगेंगे। और देख सकते हैं अच्छे से ये गाढ़ा होता जा रहा है। तो देखिए इस तरह से हो जाए ना, उसके बाद इसे आपको एक मिनट तक और पकाना है, ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट काफ़ी है। कुछ इस तरह से हो गया है। अब एक छोटी सी प्लेट ले लेनी है और इस पर थोड़ा सा तेल लगा लेना है, बिल्कुल थोड़ा सा। आप चाहे तो घी भी लगा सकते हैं अगर आप घी खाते हैं तो। तो थो-, थोड़ा सा तेल लगाने के बाद जो हमने ये बनाया था ना बेसन का, वो इस तरह से प्लेट में डाल देना है। अब पितौड़ जो है ना थोड़े से मोटे होते हैं और मैंने ये कम बनाया है, इसलिए मैंने आधे तक ही फैलाया है इसे। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाते हैं तो पूरी प्लेट में आप इसे फैला सकते हैं, क्योंकि ये मोटे होते हैं ना तो मैंने आधे तक ही फैलाया। अब इसे बाहर रखकर हमें ठंडा कर लेना है। तो देखिए ठंडा होने के बाद ना इस तरह से अच्छे से ये सेट हो जाएंगे। तो अब इसके हम टुकड़े कर लेंगे और इसे ठंडे होने में तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे और ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा। देखिए इस तरह से पिटौर काफ़ी मोटे होते हैं। तो ये मैंने कट कर लिया है। अब एक और मैंने बाउल ले लिया, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप दही, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब दही के अंदर इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे। मसाले फिर भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, मैंने इतने डाले, ज़रूरी नहीं आप भी इतने ही डालें, आप इसे कम या इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और इसके बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक ग्लास जितना पानी और इसे मैंने फिर से अच्छे से मिला लिया है। थोड़ा सा मुझे हल्दी पाउडर कम लगा है तो मैंने और थोड़ा सा ऐड कर लिया और इसे फिर से अच्छे से मिला लिया है। समझ लीजिए मैंने इसके अंदर टोटल आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। अब यहाँ पर मैंने गैस को ऑन कर लिया और एक कढ़ाई रख देंगे। इसमें मैं डालूँगी सिर्फ आधी छोटी चम्मच तेल। जैसे गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग डाल देंगे। पाँच से छः मैंने इसके अंदर डाल दी है कड़ी पत्ते और दो बारीक कटी हरी मिर्ची। हल्का सा इसे भून लेना है। अब हमने जो ये दही का पानी डालकर और मसाले डालकर गोल बनाया था वो डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स करना है। और देखिए मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी, समझ लीजिए आधा कप जितना पानी मैं इसके अंदर और डाल रही हूँ और इसे उबाल आने तक हमें अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। तो जैसे जैसे इसमें उबाल आ जाए ना तो हमने जो ये पितौड़ तैयार किए थे ना तो इस तरह से पितौड़ डाल देने हैं और इसे डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसे अब हमें पकाना है। तो देखिए इस तरह से एक बार मिक्स कर लीजिए और इसे ढककर धीमी आंच पर तकरीबन चार से पाँच मिनट तक पकाएं। देख सकते हैं चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये बढ़िया सी बिना कोई सब्जी के pitod ki sabji बनकर तैयार है। ये इतनी टेस्टी लगती है ना, चाहे आप इसे राइस के साथ खाएं या रोटी के साथ या कोई बाखरी के साथ। राजस्थान की बहुत ही प्रसिद्ध है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.